तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं कंपनी के बारे में जिसको पूरे इंटरनेट से कल बहुत ज्यादा हेट मिला। जी हां guys, I am talking about dbrand. शायद आप इनके बारे में सुने होंगे, ये फोन्स और लैपटॉप्स के लिए स्किन्स वगैरह प्रोवाइड करते हैं। तो उनके कस्टमर जिनका नाम है भुवन चित्रांश, वो ट्वीट किए थे at the rate dbrand, I bought this skin a couple of months back and इसका कलर पूरा फेड होने लगा है, दो महीना भी नहीं ये टिका, what should I do? Instead of replying उनको ठीक से dbrand इस चीज को रिट्वीट करते हुए लिख दिए, your last name is basically shit trash, be serious. वो उनके नाम के टाइटल को लेकर ओपनली मजाक उड़ा दिया भाई। अब ये चीज को देखकर इंटरनेट काफी ज्यादा गुस्सा हो गया and specially Indians were really angry. एक रिप्लाई आया इसमें, you have fully cross the line here mate, no coming back from this. फिर एक और पर्सन लिखे, solve customers issues, no, be racist, yes. And जिस पर्सन को उन्होंने ये रिप्लाई दिया था वो भी नीचे ये कहे, उन्होंने हमारे प्राइम मिनिस्टर को टैग करके बोला, this comment reflects the invaluable perspective of a brand towards Indian customers. And एक और पर्सन लिख दिए कि keep the same energy in the apology tweet. उन्होंने प्रेडिक्ट किया था कि अपॉलजी ट्वीट आने वाला है, जिस पर dbrand ओपनली लिखे थे कि नो, हम लोग अपोलोजाइज नहीं करेंगे, ऐसा वो बोल रहे थे। बट गेस what guys, उनको इतना ज्यादा बैकलैश मिला कि कुछ देर बाद उनको अपोलोजाइज करना पड़ा। सॉरी बोलते हुए ये ट्वीट किए। वेल, ये मैटर बहुत ज्यादा एस्केलेट हो गया। फर्स्ट ऑफ ऑल, हाँ, हम लोग वो पर्सन के नाम का मजाक उड़ाए थे, it was a huge fumble. Secondly, हम लोग ने उसको डायरेक्टली अपोलोजाइज किया है and we have offered him ten thousand dollars as a gesture of goodwill. And thirdly, हम लोग सोशल मीडिया में काफी टाइम से अपने कस्टमर्स का थोड़ा टांग खींचते हुए आ रहे हैं एंड हम लोग ये चीज को रोकेंगे नहीं, बट नेक्स्ट टाइम आप अगर ये हुए तो आपको टेन थाउजेंड डॉलर्स मिल सकता है। मतलब ये भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा नॉन सीरियस टाइप अपॉलजी लगा, बस ऐसा लग रहा है कि ये लो दस हजार रुपया मैं घूस दे दे रहा हूँ एंड ये मैटर को खत्म करते हैं। बट यार चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले munawar faruqui के बारे में। तो munawar faruqui के ऊपर कुछ लोग अंडा वगैरह फेंकने लगे एंड गालियां देने लगे। जहां गाइस, जैसा कि आप देख सकते हो पूरा मॉब टाइप सिचुएशन हो गया था। बेसिकली munawar एक स्वीट शॉप में जा रहे थे, ऑलरेडी भीड़ भड़ाका तो था ही, बट उसके ऊपर से कुछ लोग उनके ऊपर अंडा फेंकने लगे एंड गालियां वगैरह देने लगे। अब जिस स्वीट शॉप में वो जा रहे थे उनके ओनर ने ये एलिगेशंस लगाते हुए बोला कि हम लोग का एक राइवलरी फर्म है, वो दूसरा ओनर इस चीज को लेकर खुश नहीं था कि munawar मेरे शॉप में आ रहा है एंड इसीलिए गुस्से में आकर उसने ये सब हरकत किया। तो या पुलिस में अभी कंप्लेंट फाइल हो गया एंड केस भी रजिस्टर हो गया इसके रिगार्डिंग। बट या इस इंसिडेंट को लेकर uk07 rider Munawar को ट्रोल किए। उन्होंने अपने इंस्टाग्राम में ये वाला वीडियो अपलोड किया, बेसिकली पोर्ट्रेइंग कि वो ये चीज को एंजॉय कर रहे हैं, वो पॉपकॉर्न एंड चिप्स खा रहे हैं। सिमिलर स्टोरी आप लोगों को याद होगा जब बड़ा कंट्रोवर्सी स्टार्ट हुआ था elvish वर्सेस रैंडम सेना maxtern वो वाला, उस दिन munawar पॉपकॉर्न खाते हुए स्टोरी अपलोड किया था कि मैं एंजॉय कर रहा हूं। तो सिमिलरली uk07 rider भी सेम चीज की है। Now guys, आप लोगों को तो पता ही होगा कि आज है the much awaited Mumbai versus Bangalore का मैच, जिसके मैच रिजल्ट्स को लेकर अभी से ही मेरे दोस्त लोग पूरा प्रेडिक्शन स्टार्ट कर दिए हैं। कोई रोहितियंस है तो कोई विराटियंस, अब सबका ओपिनियन सुन सुन के मैंने एक ऐप डाउनलोड किया रिसेंटली जिसका नाम है जंबो, जिसमें नो मनी लॉस की गारंटी है। इसमें गेम है पावर प्ले, जिसमें कि हम लोग सिंपल क्वेश्चंस का आंसर देकर पैसे जीत सकते हैं, जैसे कि क्या विराट कोहली 50 प्लस मारेंगे या फिर कौन जीतेगा एमआई और आरसीबी। भाई यहाँ का सबसे बेस्ट सीन जो मेरे को लगा यार कि यहाँ पर नो लॉस ओनली प्रॉफिट वाला सीन है। इसमें आप सही प्रेडिक्शन करके लाखों तो जीत ही सकते हो, बट गलती से अगर गलत प्रेडिक्शन भी हो जाता है तो आपका यहाँ पर लॉस नहीं होगा। आप उन्हीं पैसों से Jumbo app के अंदर कुछ खरीद सकते हो, जैसे कि शूज, वॉच, फोन्स एटसेट्रा। मैंने खुद कल के मैच से 2000 कमाए थे यार, हार भी गया तो स्मार्ट वॉच खरीद लूंगा। और भाई इसमें इंस्टेंट विड्रॉल के साथ फर्स्ट कॉन्टेस्ट एंट्री बिल्कुल फ्री है, तो इस मौके को मिस आउट मत करो यार। ऐप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जाकर फटाक से इसे डाउनलोड कर लो और पैसे जीतो बिना किसी नुकसान के। बट एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं Harsh Beniwal के बारे में। तो Harsh Beniwal Elvish Yadav versus Maxtern controversy को लेकर एक वीडियो लाने वाले हैं। जी हाँ, उन्होंने एक प्रीव्यू अपलोड किया एंड आप लोग प्रीव्यू देखकर समझ ही गए होंगे। उन्होंने elvish एंड maxtern के स्लैप वाले सीन को रिक्रिएट किया एंड इस टीजर के एंड में वो एक डेट भी बताया कि 12 अप्रैल को ये वीडियो रिलीज हो जाएगा। एंड कुछ यूट्यूबर्स की तरफ से रिएक्शंस भी आए, जैसे कि purav jha लिखे तेरे सिस्टम में अपना पेन ड्राइव डालूंगा, फिर सरकास्टर लिखे डिफरेंट टाइम सेम जगह। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले Indian gamers and prime minister Narendra Modi meet के बारे में। जहां गाइस बहुत सारे इंडियन गेमर्स हमारे प्राइम मिनिस्टर से मिले, जैसा कि आप ये पोस्ट में देख सकते हो। Mortal, mythpat, gamerfleet, 8 bit thug, Payal gaming and और भी कुछ गेमर्स उनसे मिले। एंड इसके बारे में बात करते हुए gamerfleet कहे कि मेरे को चांस मिला to meet the honourable prime minister of India. हम लोग डिस्कस किए everything about gaming, it was once in a lifetime experience and इसका वीडियो जल्दी आ जाएगा। एंड 8 बिट थग भी कहे thank you for being part of an extraordinary moment. हम लोग का डिस्कशन हुआ हमारे प्राइम मिनिस्टर के साथ about the e sports industry and वो भी अपना विजन शेयर किया कि कैसे इंडिया में गेमिंग को हम लोग रेवोल्यूशनलाइज कर सकते हैं। बाकी not only him, Elon Musk भी हमारे प्राइम मिनिस्टर से जल्दी मिलने वाले हैं। कल उन्होंने ये ट्वीट किया, looking forward to meeting with prime minister Narendra Modi in India. अब बहुत सारे लोग स्पेकुलेट कर रहे हैं कि टेस्ला फैक्ट्री जो कि बहुत टाइम से बातचीत चल रहा है कि सेटअप होगा इंडिया में, उसके बारे में डिस्कशन हो सकता है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं Flying Beast के बारे में। तो Flying Beast का brand logo launch went wrong. जहां गाइस अभी वो अपने कंपनी rosier foods को लॉन्च किए थे, आप लोगों को पता ही होगा। तो जब अपने कंपनी का वो अपना लोगो रिवील कर रहे थे तब एक खराब सीन हो गया, आप खुद देख लीजिए what happened.
हाँ ठीक है, सुनो सुनो, मैं बोलूंगा वन टू थ्री गिराओ, तब गिराना, ठीक है?
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं uk07 rider के बारे में। तो गाइज आप ये चीज देखकर हैरान हो जाओगे। वेल गाइज एक क्रेजी uk07 rider खुद को कॉपी पेस्ट कर लिए। जी हाँ, वो uk07 rider के बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक्स को कॉपी कर लिया। आप खुद देख लीजिए उनका कैसा रिएक्शन था।
ये बंदा ना बाहर खड़ा हुआ था सुबह, और मैं तुम्हें लिटरली बता रहा हूँ, मेरी माँ ना मेरे को ये बोल रही कि तू छह बजे बाहर कैसे घूम रहा है। भाई तुम थोड़े थोड़े तो मेरे जैसे लग रहे हो यार।
ये देखो
भाई तुम तो भाई
ये देखो
यार, भाई क्रेजी यार। भाई ये टैटू रियल करवा रखा है?
टच कर लो आप।
क्रेजी। अच्छा लगता है ना जब आप उन लोगों से मिलते हो जो आपके जैसा बनने की कोशिश करते हैं, बट भाई you look exactly like me. भाई ऊपर से नीचे तक आप जो भी देख रहे हैं ना, भाई का चश्मा, tattoo, everything is literally me. मेरी माँ
वॉच भी सेम है।
ये चेक करो गाइस।
तो चलिए आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले carryminati के बारे में। तो carryminati ये लेजेंडरी क्रिकेटर से मिले। यहाँ गाइस कल वो ये फोटो पोस्ट करके दिखाए कि ब्रायन लारा उनके शो में आए थे cheeky singles with carry Minati में, एंड इसके कैप्शन में वो लिखे with the legend Brian Lara. Of course मैं बहुत ज्यादा नर्वस हो गया था, but I will always remember this. Thank you for letting me do what I do. I love you all. गुलाबी दिल गुलाबी दिल। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले क्रिकेट के एक बहुत बड़े मिस्ट्री के बारे में जो कि सॉल्व हो गया। वेल गाइस अगर आप क्रिकेट मैच देखते होंगे तो आपको डेफिनेटली स्पॉन्सर्स के कुछ लोगोस दिखते होंगे ग्राउंड में। वेल इस चीज से रिलेटेड एक वीडियो बहुत ज्यादा वायरल जा रहा है जहां पर हम लोग देख सकते हैं कि वो स्पॉन्सर का लोगो पेंटिंग नहीं होता है, वो एक कारपेट टाइप ऑफ चीज होता है जिसको रोल कर सकते हैं एंड उसको हटा सकते हैं। बहुत सारे लोग का भ्रम टूट गया भाई कि ये पेंटिंग होता है, बट कुछ लोग तो ये भी बोल रहे हैं कि मेरे को तो लगता था कि ये डिजिटली दिखाया जाता है एडिट करके। दोनों का भ्रम टूट गया भाई। आपको क्या लगता था कि ये पेंटिंग होता है? मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले सीआईडी एक्टर्स के बारे में। तो सीआईडी के एक्टर्स बताए कि उनका कुछ एक शो आने वाला है। जहां गाइस आप खुद उनका ये वाला वीडियो देख लो।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दयानंद शेट्टी और बहुत जल्द हम आप सबसे मिलने आ रहे हैं यूट्यूब पे फर्स्ट मई से। अ, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग शो है। शो का नाम एक मिनट तो भाई साहब, वो शो का नाम क्या था? हाँ, हाय। हाँ, सफर खाना। सफर खाना। भाई इनको तो जानते ही होंगे, आदित्य श्रीवास्तव। आदित्य।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले रोडीज के रघुराम के बारे में। तो गाइस अगर आप ओजी शो रोडीज देखते थे बहुत पहले तो आप डेफिनेटली रघुराम को तो जानते ही होंगे। वेल रिसेंटली उन्होंने रिवील करके बताया कि कैसे रोडीज उनके लाइफ को कितना ज्यादा नेगेटिवली इंपैक्ट कर दिया था। उन्होंने बताया कि उनका पर्सनल लाइफ पूरा इधर से उधर हो गया था because of Roadies. मेरा मैरिज भी सफर होने लगा था एंड अल्टीमेटली इस चीज की वजह से I got divorced. मेरा मेंटल हेल्थ, मेरा फिजिकल हेल्थ सब कुछ खराब हो गया था एंड इसीलिए मैंने डिसाइड किया था कि मैं अब ये शो से स्टेप अवे करने वाला हूं। एंड जब से मैं ये शो से हटा हूं मैं कभी भी इस डिसीजन को रिग्रेट नहीं किया हूं। I am very happy. तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले रणदीप हुडा के बारे में। तो रणदीप हुडा बताए कि उनके डेंजरस ट्रांसफॉर्मेशन की वजह से वो अपना जान भी गंवा सकते थे। जहां गाइस रिसेंटली इनका स्वतंत्र वीर सावरकर मूवी रिलीज हुआ था जिसमें कि वो अपना क्रेजी बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन किए थे। He lost 32 plus kgs and इसी ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में वो बात करते हुए बताए कि वो इतना ज्यादा वीक हो गए थे कि वो मर भी सकते थे। इनफैक्ट उनके पेरेंट्स ने बता दिया था कि अगर तुम फिर से ये सब हरकत करोगे तो हम लोग तुम्हारे साथ मुंबई में नहीं रहेंगे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं रामायण मूवी के बारे में। तो रणबीर कपूर एंड यश रामायण मूवी के लिए कितना चार्ज करने वाले हैं, इससे रिलेटेड कुछ रिपोर्ट्स आए। जहां guys according to this report बताया जा रहा है कि रणबीर कपूर रामायण मूवी के लिए 75 करोड़ चार्ज कर रहे हैं। वो जो अपना लास्ट मूवी किए थे एनिमल, उसमें वो 35 करोड़ चार्ज किए थे, बट इसके लिए वो 75 करोड़ चार्ज करेंगे। एंड दूसरे तरफ यश, जिनका normal charges are around 80 crore for a movie, but इस मूवी के लिए वो थोड़ा कम चार्ज करने वाले हैं एंड वो एज अ को प्रोड्यूसर भी रहेंगे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं क्रिएटर्स के क्लिप के बारे में, जिसको देखकर लोग शॉक हो गए। वेल गाइस, आप बहुत सारे यूट्यूबर्स के व्लॉग्स वगैरह तो देखते ही होंगे, बट एक पर्टिकुलर क्रिएटर है जिनका व्लॉग क्लिप वायरल जा रहा था, which is very very obscene and वो बहुत अश्लील है। बेसिकली वो अपने पार्टनर के साथ व्लॉग कर रहे होते हैं एंड उनकी पार्टनर जब कपड़ा चेंज कर रही होती है तो वो उनके ऊपर जूम करते हैं एंड दिखाते हैं देखो ये कपड़ा चेंज कर रही है। तो लोग वही बोल रहे हैं यार थोड़ा सा फेम के लिए लोग क्या क्या हरकत करने लगे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक बहुत ही ट्रेजिक इंसिडेंट के बारे में। तो गाइस एक कैट को बचाने के चक्कर में पांच लोग अपना जान को गंवा दिए। जी हाँ गाइस, महाराष्ट्र से ये वाला स्टोरी आ रहा है कि एक बिल्ली वेल के अंदर घुस गई थी, गिर गई थी एंड उसको बचाने के लिए एक पर्सन अंदर घुसे एंड वो भी अटक गए। फिर एक दूसरे पर्सन उनको बचाने के लिए गए तो वो भी अटक गए। ऐसे कर करके पांच लोग वेल में चल गए थे एंड सब लोग उधर अटक गए, जिसके वजह से दे लॉस्ट देयर लाइफ्स। तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो first of all Vishu Birade dance ने कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स, then legend बाबा टू ने भी कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के subscribers, then Anjali by official ने कंप्लीट कर चुकी है one million subscribers and finally Vaibhav Patil को मिल चुका उनका silver play button. So many many congratulations to all of them. So या तो चलो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। news सबमिशन का link डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ news भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। तो ऐसे सपोर्ट करते रहना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.